क्या सनम जौहर अब super dancer chapter 4 में नजर नहीं आएंगे? क्या है पूरी कहानी, चलिए बात करते हैं। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. जैसा कि आप जानते हैं, super dancer chapter 4 में सनम जौहर और स्पृहा काफी दिनों से नजर नहीं आ रहे हैं। आप जानते हैं कि सुपर डांसर्स के साथ एक super guru भी होते हैं जो उनको लगातार पूरे सीजन में ट्रेन करते हैं, उनके साथ परफॉर्म करते हैं और स्पृहा के super guru हैं सनम जौहर। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, स्पृहा को प्रैक्टिस के दौरान इंजरी हो गई थी और इसी वजह से स्पृहा और उनके super guru Sanam Jauhar show में नजर नहीं आ रहे थे, कोई परफॉर्मेंस नहीं दे रहे थे। हालांकि सनम जौहर ने इंस्टाग्राम पर आकर बताया था कि वो जल्द ही वापसी करेंगे, लेकिन इंडिया फोरम्स की अभी एक रिपोर्ट सामने आई है और रिपोर्ट के मुताबिक उनका कहना है कि सनम जौहर को super dancer chapter 4 unforeseen conditions की वजह से छोड़ना पड़ रहा है। वजह यही बताई जा रही है कि स्पृहा की इंजरी की वजह से अब वापसी करना मुश्किल है और इसी वजह से सनम जौहर को ये शो छोड़ना होगा। आपको बता दें कि अगर ये खबर सच है तो ये दोबारा सनम जौहर के साथ ऐसा हो रहा है, क्योंकि पिछले साल भी देखने को मिला था कि सनम जौहर को इसी तरीके से शो छोड़ना पड़ा था जब जय उनके साथ कंटेस्टेंट थे, यानी कि सुपर डांसर थे। अब देखना होगा, अगर ये खबर सच है तो वाकई सनम जौहर के लिए एक बुरी खबर है। आगे जो भी अपडेट इस बारे में मिलती है हम आपको जरूर बताएंगे। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.